Hello Everyone, Welcome to Prathika IQ आज हम लोग देखेंगे Best 500 Indian Economy Series का Part 2 तो स्टार्ट करते हैं आज का Lecture पहला Question है ऐसी मुद्रा जिसमें सिख्ष पलाइन कर जाने की प्रविर्ति हो उसे क्या कहते हैं? आपके पास Option है, Option है Hot Money, Option B Soft Money, Option C Hard Money, Option D Token Money तो क्या हो जाएगा? Option A will be the correct answer, Hot Money कहते हैं Token Money क्या होता है? जिससे क्या बोलते है? संकेतिक मुद्रा संकेतिक मुद्रा इसको भारत में सबसे पहले किस ने जारी किया था? मुहम्मद बिन तुगलग ने संकेतिक मुद्रा किस ने जारी किया था? मुहम्मद बिन तुगलग ने नेक्स्ट कुश्ण पर आते हैं राश्ट्री एक क्रिसी और ग्रामिन विकास बैंक जिसे नवाड बोलते हैं इसकी अस्थापना किस पंच वर्षिय योजना में की गई थी? आपके पास ओफशन है ओफशन ए चौथी ओफशन वी पाँच वी ओफशन C छठवी ओफशन D आठवी तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ओफशन C वी तर करेक्ट आंसर सिख्ट पंच वर्षिय योजना में नवाड की अस्थापना किये गए थी ओफशन C वी तर करेक्ट आंसर भारतिय ओध्योगिक वीत निकम इंडस्ट्रियल फाइनेंस कॉर्पोरेशन ओफ इंडिया किस रूप में कर्ज करता है आपके पास ओफशन है ओफशन A एक व्यापाडिक बैंक के रूप में ओफशन B एक विकास बैंक के रूप में आप्शन C एक और द्योगिक बैंक के रूप में, आप्शन D उप्यूक्त में से किसी भी रूप में नहीं, तो कैक टांसर क्या हो जाएगा, आप्शन B will be the कैक टांसर, भारतिये और द्योगिक वित निकाम एक विकास बैंक के रूप में काम करता है, यहाँ पर आपका कैक टा की स्थिती उत्पन होगी, आपके पस ऑफ्शन A, O SPT, आप्शन B, मुदरा SPT, आप्शन C, मंदी, आप्शन D, मुदरा SPT, जनित मंदी, तो कैक क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप्ञाए क्रेक टांसर हो जाएगा, आप्शन B, मुदरा SPT, चब मार्केट में बस्टू की मा कम होती है और धन की उपलफ़दा अधिक हो तो क्या होता है कि महांगाई बढ़ जाती है जिसे क्या बोलते है इंफ्लेशन या मुद्रा इस्विती ऑप्शन बी विल भी दा करेक्ट आंसर नेक्स्ट कुश्चन पर आता है कुश्चन आफ फाइब शस्ती मुद्रा चीप मनी से क्या आसा है आपके पास ऑफ्शन है ऑफ्शन एक कम ब्याजदर ऑफ्शन बी बचत का निम नस्तर ऑफ्शन सी आय का निम नस्तर ऑफ्शन डी काले धन की अधिक्ता तो यहां पर आपका करेक्ट आंसर हो जागा ऑफ्शन ए लो इंट्रेस्ट रेट कम ब्याजदर चीप जरी यह संख्य की कड़िया लाइंगा अधार वर्स क्या है जिसके अंतर गया तो आप पुराने आंक्रों को संसोधित करके कर नए आक्रे जारी करता है आपके पास ओप्स्वाइब आपस आपस ऑप्सवाइब वर्स तो क्रेक्ट अंसर क्या हो जाएगा यहां पे आपका क्रेक्ट अंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्सेने लगू एवं सिमान्त क्रिशकों को साख या डिन प्रदान करना ओप्सेन बी ग्रामे छेतरों में समाने लोगों को साख प्रदान करना ओप्सेन सी लावारतियों को सरकारी युजनाओं का लाव प्रदान करना ओप्सेन ब्हारतिय क्रिसी पुनर्वित निकम के काडियों को करना तो क्रेक्ट अंसर यहां पे क्य जो भारतिये क्रिसी पुनरवित निगम ये कार्ज़ों करना ये छेतरिये ग्रामिन बैंक का काम नहीं है option D will be the correct answer next question पर आते है question number 8 पर ब्याज की वह डर्ड जिस पर भारतिये रिजर बैंक वह निजिक बैंक को को अलपा वधी रिन देता है क्या कहलाती है आपके पास option है option A repo rate, repo दर, option B reverse repo rate, option C प्रमुख उधारी दर, option D उप्युक्त में से कोई नहीं तो correct answer क्या हो जागा ब्याज की वह डर्ड जिस पर भारतिये रिजर बैंक वह निजिक बैंकों को अलपा वधी रिन देता है उसे repo rate कहते है यहाँ पर आपके correct answer हो जाएगा option A will be the correct answer repo rate और reverse repo rate क्या होता है जब बैंक से RBA पैसे लेती है तो उस पर जो इंट्रेस्ट होता है और क्या बोलते है reverse repo rate तो यहाँ पर option A will be the correct answer next question पर आते है question number 9 पर राज भविश निधी के अंदर करत सरकार जो मुद्रा प्राप्त करती है उसे जमा किया जाता है आपके पास option A, option A, राज की अकस्मिक निधी में option B, संजुक निधी में option C, समान्य विकास निधी में option D, सरवजनिक लेखा निधी में तो यहाँ पर correct answer क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका correct answer हो जाएगा option D, will be the correct answer राज भविश निधी के अंदर करत सरकार जो मुद्रा प्राप्त करती है उसे सरवजनिक लेखा निधी में जमा किया जाता है option D, will be the correct answer next question पर आते है भारत में भारतीयों द्वारा 881 इस्पी में अस्थाबित सिमीत देता का प्रथम बैंक था आपके पास option है अफशन है हिंदुस्तान कमर्शियल बैंक option B, अवक्त कमर्शियल बैंक option C, पंजाब निशनल बैंक Option D पंजाब and सिंध बैंक तो क्या हो जाएगा Option B will be the correct answer आवस कमर्शियल बैंक Question number 11 पर आते है Reserve Bank of India निमने लिखित में से किसके बदले मुद्रा निर्गमन करता है आपके पास Option है Option A gold, Swarm Option B, बिदेशी प्रतिभूती Option C, भारत सरकार की प्रतिभूती Option D, उप्यूक सभी तो क्या हो जाएगा Option D will be the correct answer मुद्रा निर्गमन किसे करती है Swarm से भी, gold से भी बिदेशी प्रतिभूती बिदेशी प्रतिभूती Option A, B and C तीनों से यह तो correct answer यहाँ पर हो जाएगा Option D will be the correct answer उप्यूक सभी Next question पर आते है CDB की अस्थापना की गई है कुटीर उद्योकों को वित्परदान करने है तू लगू उद्योकों को वित्परदान करने है तू वरिहत उद्योकों को वित्परदान करने है तू Option D है सारवजनिक छेत्र के उपकर्मों को वीत परदान करने है तू तो यहाँ पर एक एक दांसर क्या हो जाएगा सिट भी के स्थापना क्यों की गई है लगू उद्योगों को वीत परदान करने है तू option B will be the correct answer और सिट भी के स्थापना का वोई थी 2 अप्रेल 1990 में सिट भी के स्थापना का वोई थी 2 अप्रेल 1990 और इसके स्थापना क्यों की गई है लगू उद्योगों को वीत परदान करने है तू question number 13 पे आते है निमने लिखित में से किसका निर्धारन भारतिये reserve bank के द्वारा नहीं किया जाता है आपके पास option है option है bank rate option B CRR option C PLR option D SLR तो क्या क्या हो जाएगा option C will be the correct answer bank दर भी किसे RBI decide करती है CRR भी RBI decide करती है SLR भी RBI decide करती है लेकिन PLR जिसे क्या बोलते है prime lending rate मूल उधार दर इसका मतलब क्या होता है मूल उधार दर जिसे इंगिज़ में बोलते है prime lending rate इसका नेर्दारन RBI नहीं करती है तो यहाँ पर आपके correct answer क्या हो जाएगा option C will be the correct answer next question पर आते है question number 14 पर मीबोर क्या है तो मीबोर का full form क्या होता है पर इसका full form में देख लो मुंबई मुंबई इंटर बैंक offered rate offered rate इक क्या है एक ब्याज दर है मीबोर क्या है एक ब्याज दर है यहाँ पर option है आपके पास option है भारती है call money market का केंदर गलत है option B जपानी call money market का केंदर ऐसा कुछ भी नहीं है Australia call money market का केंदर ऐसा कुछ नहीं है मीबोर क्या है इंटरेस डेट है और मीबोर का full form क्या होता है मुंबाई इंटर बैंक offered rate तो कैक तासर यहाँ पर हो जागा option D उप्यूक में से कोई नहीं और आज के आखरी question पर आते है bank of bureau के गठन का उदे से क्या है आपके पास option है option है नीजी अफिकर्णों को banking license निर्गत करने से बोरू उनके record की जाच परताल कर RBI को सुचित करना option B है सर्वाजनिक बैंकों की कार्णाली में सुधार लाना option C है बैंकों के NPA की समस्या के समधाने तू सालाकार के रूप में कार्ज करना option D विकल भी वसी दोनो तो कैक तासर यहाँ पर क्या हो जाएगा तो bank of bureau के गठन का उदेस क्या है एक तो है समस्या के समधाने तू सालाकार के रूप में काम करना option C भी सही है तो कैक तासर यहाँ पर क्या हो जाएगा option D विकल भी वसी दोनो तो यह तो था हमारा आज का लिक्ट्रा का वीडियो पस्टान दे तो लाइक करें और चैनल को सबस्क्राइब जरू कर लें मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ तरते के लिए नमसकार जाहें